Hello friends, welcome back to my channel. आज बनाने वाले हैं चने की दाल और चावल का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, जो कि बनने में बहुत आसान है और खाने में टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी चावल लिया है और यहाँ पे दूसरे बोल में ले रही हूँ एक कटोरी चने की दाल। इसको भी अच्छे से तीन से चार पानी से वॉश कर लेना है और फिर ये देखिए मैंने अच्छे से धो लिया है दाल चावल को और इनमें हमें पानी डाल के इनको तीन से चार घंटे के लिए हम इस तरह से इनको छोड़ देंगे, मतलब रख देंगे सोख होने के लिए। तो ये तीन से चार घंटे में बहुत अच्छे से सोख हो जाएँगे। चलिए चेक कर लेते हैं, चार पाँच घंटे हो गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से चावल और दाल जो है हमारा वो फूल गया है। तो बस अब यहाँ पे हमें एक ग्राइंडर जार लेना है और चावल और दाल को हमें यहाँ पर अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो मैं इसके साथ यहाँ पे अदरक और हरी मिर्च भी डालूँगी। तो एक से डेढ़ इंच ये अदरक का टुकड़ा है, इसको भी मैं इस तरह से चॉप करके डाल दूँगी और तीन से चार हरी मिर्चें इसमें ऐड कर दूँगी। इससे नाश्ते का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो बस अब हमें यहाँ पे इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लेना है और एक मिक्सिंग बाउल में इसको निकाल लेना है। बस इसी तरह से मैं सेकंड बैच भी पीस लूँगी और बस इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और यहाँ पे मैं इसमें डाल दूँगी नमक। नमक ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिला देंगे और तीन से चार घंटे के लिए इसको फर्मेंट होने के लिए रखेंगे। तो चलिए जब तक ये रखा है रेस्ट पे, हम आलू का स्टफिंग बनाना बना लेते हैं। तो यहाँ पे गैस पे कढ़ाई रखूँगी और बस इसमें मैं तड़का लगाऊँगी राई और सौंफ का। इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस स्टफिंग में। तो बस जब ये अच्छे से चटक जाए तो यहाँ अदरक और लहसुन डाल दूँगी और इनका भी कच्चापन दूर करेंगे। तो बस जब ये थोड़ा सा भुन जाए तब हम यहाँ पे मसाले ऐड कर देंगे। तो मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। ज़्यादा कोई मसाले ऐसे ऐड नहीं कर रही हूँ एक्स्ट्रा वाले, बस। और यहाँ पे इन आलू को इस तरह से मसल के हम इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो बिल्कुल भी इनमें लम्स नहीं होने चाहिए, अच्छा एक सॉफ्ट सा डो जैसा ये मिक्सचर बनना चाहिए। तो मैं यहाँ पे पोटैटो मैशर की हेल्प से इसको मैश कर रही हूँ और बस ये देखिए, बस यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि आलू में नमक नहीं मिलाया था, और डाल देंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे बस। अब ये स्टफिंग हमारी बिल्कुल से रेडी है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में इसको ठंडा होने के लिए।
तो बस ये देखिए मसाला एकदम रेडी है। इसको ठंडा करेंगे पाँच मिनट और फिर इसके बाद हम इसके इस तरह से बॉल्स जैसे बनाएंगे, क्योंकि हमें ना स्टफिंग इस तरह से करनी है हमारे नाश्ते में। तो बस इस तरह से छोटे-छोटे बॉल जैसे बना लेंगे तो ये जल्दी से बन जाते हैं। तो इस तरह से मैं यहाँ पे सारी बॉल बना के रेडी कर लूँगी। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन हाँ, अगर आपको इस नाश्ते को जल्दी बनाना है तो फिर क्या करना पड़ेगा हमको कि ना, ये देखिए कितने अच्छे से बॉल ये बन गए हैं, है ना। तो बस अब हम यहाँ पे गैस पे रखेंगे appe पैन और इसमें ऑयल डाल देंगे। तो मैं क्या बता रही थी कि अगर आपको इस नाश्ते को जल्दी बनाना है ना तो आप इसमें थोड़ा सा दही ऐड कर दीजिएगा, तो ये जल्दी से बन जाता है। और साथ ही में इसमें इनो या फिर आप बेकिंग सोडा डाल के इसको बना सकते हैं। तो खैर अपना बैटर तो अच्छे से फर्मेट हो चुका है, फिर भी मैं थोड़ा सा इनो डाल दूँगी और बस ये रेडी है नाश्ता बनाने के लिए। तो मैं अब appe पैन में थोड़े से राई डाल दूँगी और इसके बाद हमें इस तरह से बैटर डालना है और साथ में स्टफिंग डाल के फिर से बैटर को डाल देना है। तो स्टफिंग बीच में रहती है ना तो बहुत बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। इस तरह से डालते जाएंगे और फटाफट से इस तरह से हम सारे appe जो है वो इस तरह से बना लेंगे दाल चावल के। ये देखिए, तो ये फटाफट से इस तरह से डालते जाएंगे और बस ये बन जाएंगे इस तरह से। तो देखिए इनको हम पाँच मिनट कवर करके पकाएंगे अच्छे से, ये नीचे से ताकि सिक जाए। तो पाँच मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए नीचे से कितना अच्छा इसमें एक कलर आया है और ये नीचे से अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी सा सिक गया है। तो बस इसी तरह से हम सारे अप्पों को पलट देंगे और दूसरी तरफ से इनको सिकने देंगे। तो कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो पाँच मिनट इनको ढक के दूसरी तरफ से भी हम पका लेंगे। और बस ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे से उलट पुलट के इनको सेकना है। जहाँ फ्लेम ज़्यादा हो गैस की उस तरफ से हम इनको इधर उधर शिफ्ट भी कर सकते हैं। जैसे ऐसे होता है ना, बीच में ज़्यादा फ्लेम है, कहीं ज़्यादा फ्लेम लग रहा है, तो वहाँ पे हम इनको इस तरह से जो कम सिका है उसको हम इधर उधर शिफ्ट करके सेक लेते हैं। और ये देखिए बनके तैयार है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता। तो चलिए अब ये सिक गए हैं, इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो देखिए बनके तैयार है ये बेहतरीन सा नाश्ता। एंजॉय कीजिए, इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसे लगे आपको ये appe. तो बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये देखिए कितने अच्छे से ये सिक गए हैं और बहुत ही टेस्टी ये खाने में लगते हैं। तो चलिए मिलती हूँ एक नए वीडियो में फिर अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.